गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद हर्षवर्धन एक समृद्धिशाली, बहादुर योद्धा एवं विद्वान शासक सिद्ध हुआ। अपने शासनकाल में हर्ष ने गुप्त शासन में हुए बिखराव को रोकने की कोशिश की। संपूर्ण उत्तर भारत जिसमें सेंट्रल, वेस्टर्न एवं डंकन प्लूटो को एकीकृत किया। हर्ष के पिता प्रभाकर वर्धन वंश के पहले शासक थे। कुरूक्षेत्र के पास थानेसर में उनकी राजधानी थी। मृत्युपरांत भाई राजवर्धन थानेसर का राजा नियुक्त हुआ। बड़े भाई राजवर्धन की हत्या के बाद 16 वर्ष की उम्र में हर्षवर्धन को राजपाट सौंप दिया गया। खेलने कूदने की उम्र में हर्षवर्धन को राजा शशांक के खिलाफ युद्ध के मैदान में उतरना पड़ा। शशांक ने ही राजवर्धन की हत्या की थी। उस समय सती प्रथा लागू थी लेकिन हर्ष ने अपनी बहन को सती होने से रोक दिया। शासन की बागडोर संभालने के बाद हर्ष ने थानेसर को कन्नौज में सम्मिलित कर कन्नौज को राजधानी बनाया। हर्ष ने अनेकों लड़ाइयां जीती। गंगा किनारे बसे राज्य हरियाणा, बंगाल, गुजरात तथा बिहार को अपने शासन में शामिल किया। अलग अलग राज्यों को जीता, लेकिन उन राज्यों के राजाओं को अपना शासन चलाने की इजाजत दी। यात्री हेनसांग व बौद्ध यात्रियों ने हर्षवर्धन के शासन का गुणगान किया है। हर्ष अपने समय का महान शासक तो था ही, साथ ही महान लेखक भी था। उसके लिखे प्ले नागनंदा, रत्नावली व प्रियदर्शिका आज तक प्रसिद्ध है। हर्ष धार्मिक प्रकृति का व्यक्तित्व था। उसने ही इलाहाबाद में हर पाँच वर्ष में कुंभ मेले की शुरुआत की थी। नालंदा विश्वविद्यालय हर्ष की देखरेख में ही चरम पर पहुंचा। विश्व में प्रजातंत्र की शुरुआत प्राचीन भारत में गणों से प्रारंभ हो चुकी थी। हर्ष के शासनकाल में चरम पर पहुंची। हर्ष के 40 वर्षों का शासन आज भी तुलनात्मक अध्ययन के लिए संपूर्ण विश्व के लिए आदर्श है। हर्ष ने अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए कृषि पर पर बहुत जोर दिया। हर्षवर्धन विद्यानुरागी थे। उन्होंने कन्नौज में परिषद का आयोजन करवाया जिसमें 18 देशों के राजाओं, तीस हजार श्रमण और नालंदा विश्वविद्यालय के 1000 आचार्यों ने भाग लिया। यह आयोजन चीनी यात्री ह्वेनसांग के सम्मान में आयोजित की गई थी। ह्वेनसांग को परिषद का अध्यक्ष बनाया गया। परिषद 18 दिनों तक चली। ह्वेनसांग का अध्यक्षीय भाषण हुआ। बौद्ध धर्म से प्रभावित हर्ष ने अंत में बौद्ध धर्म अपनाया। सम्राट हर्ष सभी धर्मों को समान आदर और महत्व देते थे। बौद्ध धर्म हो या जैन धर्म, हर्ष किसी भी धर्म में भेदभाव नहीं करते थे। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने चीन लौटने पर हर्षवर्धन के राज्य के गुणगान गाए। यहीं से भारत व चीन के साथ पहला कूटनीतिक संबंध स्थापित हुआ।